इस video में हम जो Herbart ने मॉडल दिया है teaching का उसको पढ़ेंगे। ज़्यादातर teaching models इन चार तत्वों पे बेस्ड होते हैं, फोकस, सिंटैक्स, सोशल सिस्टम और सपोर्ट सिस्टम। इन्हीं फोर एलिमेंट्स के आधार पर हम Herbart teaching model को समझने की कोशिश करेंगे। Herbart teaching model, focus. Focus या उद्देश्य, बच्चों की जो मेंटल एबिलिटीज़ हैं, मानसिक क्षमता है, उसको डेवलप करना। जो भी स्टूडेंट्स को पढ़ाया जा रहा है वो उसे याद रखे और ज़रूरत पड़ने पे जो याद किया हुआ है उसे दोहरा सकें। सिंटैक्स, मॉडल के अंदर जो भी हम activities step by step follow करने वाले हैं वो सिंटैक्स के अंदर डिस्कस करते हैं। Herbart ने फाइव टीचिंग स्टेप्स दिए थे, जिसमें सबसे पहला है प्रिपरेशन और स्टेटमेंट ऑफ एम, दूसरा है प्रेजेंटेशन, फिर उसके बाद कंपैरिजन, जनरलाइजेशन और एप्लीकेशन। प्रिपरेशन हम सबसे पहले देखेंगे। इस स्टेप में टीचर्स स्टूडेंट से क्वेश्चन पूछ कर ये जानने की कोशिश करता है कि वो जो पढ़ाने जा रहा है उससे रिलेटेड स्टूडेंट्स पहले से क्या जानते हैं। एक तरह से वो स्टूडेंट्स को मोटिवेट करता है सीखने के लिए, नई इन्फॉर्मेशन सीखने के लिए। ऐसा इसलिए टीचर्स करते हैं क्योंकि जब तक स्टूडेंट्स कंसेप्ट को समझेंगे नहीं वो पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेंगे। इसलिए ये ज़रूरी होता है कि स्टूडेंट ये समझें कि कोई पर्टिकुलर कंसेप्ट कहाँ से आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर teacher Herbart model of teaching students को पढ़ाना चाहते हैं तो टीचर्स स्टूडेंट्स से क्वेश्चन पूछ कर ये जानने की कोशिश करेंगे कि students memory level of teaching के बारे में क्या जानते हैं। Statement of the aim, teacher जो है स्टूडेंट का जो नॉलेज है उसको टेस्ट करने के बाद बच्चों से बता देता है और ब्लैक बोर्ड पे लिख देता है कि वो आज कौन सा टॉपिक पढ़ाने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, वो बच्चों को बता देगा कि आज वो Herbart model of teaching पढ़ाने वाला है। प्रेजेंटेशन, Herbart teaching model का ये सबसे मेन स्टेप है। Teacher teach topic with the help of teaching aid. Teacher जो है वो बच्चों को पढ़ाना शुरू करते हैं टीचिंग एड्स की मदद से। लेक्चर का जो स्टार्टिंग टाइम पीरियड होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर टीचर्स इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाना शुरू करते हैं तो स्टूडेंट्स पढ़ने में इंटरेस्ट लेने लगते हैं। एक अच्छा टीचर्स स्टोरी या एग्जाम्पल के थ्रू टॉपिक को पढ़ाना शुरू करता है। टीचर्स को पढ़ाते समय सिंपल लैंग्वेज का इस्तेमाल करना चाहिए। टीचिंग प्रोसेस तभी इफेक्टिव होती है जब स्टूडेंट्स क्लास के अंदर एक्टिव होते हैं। नेक्स्ट है कंपैरिजन। पूर्व ज्ञान और नवीन ज्ञान में तुलना करना। स्टूडेंट से दोनों के बीच में क्या समानताएं हैं और क्या असामान्यताएं हैं ये पूछना। जो बुक्स में एग्जाम्पल लिखे हुए हैं टॉपिक से रिलेटेड उसको छोड़कर रियल लाइफ एग्जाम्पल्स टीचर्स बच्चों से पूछेंगे। इस स्टेप का यही एम होता है कि जो बच्चे पढ़े हुए हैं उसको याद रखें।
जनरलाइजेशन, इस स्टेप पे टीचर का रोल कम हो जाता है। स्टूडेंट्स को टाइम दिया जाता है कि जो वो पढ़े हुए हैं उसको सोचें, सोचकर निष्कर्ष निकालें और अपने कंक्लूजन, निष्कर्ष के आधार पर नियम, प्रिंसिपल्स का निर्माण करें। एप्लीकेशन, ये लास्ट स्टेप है। इसमें क्या होता है, स्टूडेंट्स ने जिन प्रिंसिपल्स का निर्माण किया है उसका इस्तेमाल जो है वो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में करें। Social system, social system learning environment के नेचर्स को, टीचर्स और स्टूडेंट्स के रोल को डिस्क्राइब करता है। इस मॉडल के अनुसार जो टीचर्स होते हैं उनका रोल जो होता है वो प्राइमरी होता है और स्टूडेंट्स का रोल सेकेंडरी होता है, वो बहुत एक्टिव नहीं होता। सपोर्ट सिस्टम, सपोर्ट सिस्टम क्या होता है, जो भी इंस्ट्रक्शनल एड्स अपनाए जाते हैं teaching में उसको सपोर्ट सिस्टम कहा जाता है। इस मॉडल के अनुसार essay type test, oral test, written test, इन सभी का इस्तेमाल teaching में किया जाता है।